तो hello friends, welcome back in another video. तो अभी जो है जहाँ पे सब्जियाँ बोए जा रहे थे वहाँ पे जो है हम आ चुके हैं। और पिछली बार आप लोगों ने देखा था सब्जियाँ जो है बहुत ही छोटे छोटे थे, लेकिन अब देखिए पिछली बार की तरह ऊपर सब तार लगा के जो है सब्जियाँ ऊपर लसा रहे हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए पिछली बार की कुछ इस तरीके से यहाँ पे देखिए ऐसे तार ऊपर सब लगा दिए हैं और इसी के ऊपर जो है सब्जियाँ ऐसे लसा रहे हैं। दोस्तों लगातार तीन चार दिनों से बारिश हो रही थी, तो इसी के नाते जो है यहाँ पे भी पानी भरा हुआ है। और अभी के टाइम पे आप अगर गांव में देखोगे तो सब जगह हरा भरा ही रहेगा, सब जगह सब्जी बोया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे ये सब जो बोया हुआ है इतना सारा, ये सब कद्दू बोया हुआ है। तो अभी हम आगे चलते हैं, वहाँ पे देखिए कुछ फूल नज़र आ रहे हैं। वो किसके फूल हैं वो आपको मैंने बताया था, लेकिन एक बार और बता देता हूँ। पहले चलते हैं उसके पास। एक बेस्ट नज़ारा दिखाऊँ आपको, एक मिनट रुकिए दिखाता हूँ। ये देखिए हर जगह जो है फूल ही फूल है, क्या बढ़िया लग रहा है। ये अब मैं आपको बता दूँ, ये फूल जो है ये कोहड़े का फूल है। एक में जो है यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, एक में इस तरीके से जो है कोहड़े लगते हैं और कोई कोई में यहाँ पे देखिए उस तरीके से जो है फूल लगते हैं। और इस फूल के जो है बरिए बनते हैं और पकोड़े बनते हैं और खाने में जो और खाने में जो है भैया बहुत एकदम मस्त, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो दोस्तों पिछली बार मैंने आपको दिखाया था तो बहुत ही छोटे-छोटे थे और पहले मैं आपको दिखाया था तो बोए जा रहे थे। अब तो भाई देख आके देखा तो इतने बड़े-बड़े हो गए और इसमें सब्जी भी आने लगी है। और इसमें जो है कद्दू और तरुई दोनों बोया हुआ है और अभी जो है ये उगना स्टार्ट हो गया है और देखने में तो काफ़ी मस्त दिख रहा है। तो यहाँ पे देखिए कद्दू लगा हुआ है, यहाँ पे देखिए, ये देखिए। तो ऐसे ही जो है धीरे-धीरे सब्जियाँ उग रही हैं। दोस्तों वहाँ से पूरा नाला बनाए हुए हैं पानी जाने के लिए। तो अभी हम चलते हैं अपने खेत के पास, क्योंकि हम लोगों ने जो है मैंने आपको बताया था सब्जी सब्जी वालों को इन्हीं को इन्हीं सबको हम लोगों ने अपना खेत दे दिया था बोने के लिए। तो चलिए वहाँ पे देखते हैं वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें बोए हुए हैं। तो चलिए अभी हम चलते हैं। तो सर में लग जाता है ये जो ऊपर तार लगा हुआ है ना। दोस्तों देखने में जो है काफ़ी बढ़िया लग रहा है। ये देखिए पूरी तरफ हरियाली ही हरियाली है। तो चलिए अभी हम चलते हैं।
और हाँ, पूरे खेत में जो है पाइप लगा हुआ है, बस मशीन स्टार्ट करो, कुछ कुछ करना नहीं है, पाइप जोड़ना वोड़ना नहीं है। पूरे खेत में जो है पाइप फैलाया हुआ होता है और जैसे ही मशीन स्टार्ट करते हैं, पानी की ज़रूरत होती है तो पानी अपने आप भर जाता है। यहाँ पे देखिए एक छोटा सा पाइप सब्जी बोया है लाइन से, इस तरफ गया है और एक इस तरफ गया है। ऐसे ही हर लाइन पे एक एक पाइप ऐसे ऐसे गया है। और अभी इस टाइम पे पानी की क्या ज़रूरत, अभी तो लगातार चार पाँच दिनों से बारिश ही बारिश हो रही है। तो दोस्तों अभी जो है अपने खेत में जो है पहुंच गए हैं। तो ये जो है हमारा खेत है और अपने हमारे खेत में जो है अभी सब्जियां जो है तैयार हो गई हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। अभी हम वहाँ थे और वहाँ से यहाँ आ चुके हैं। और यहाँ पे देखिए उसी तरीके से यहाँ भी, या ये यहाँ तो ये सब लौकी है और यहाँ पे देखिए जो अभी लौकी जो है यहाँ का तैयार हो गया है। में जो है बहुत ही पहले बो देते हैं, इसलिए ये जो है सब्जी जल्दी तैयार हो गया है। तो चलिए मैं भी आपको चल के दिखाता हूँ। तो दोस्तों सब्जियाँ ऐसे ऊपर क्यों लसाए हुए हैं मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि बारिश के नाते जब बारिश होती है तो सब्जियाँ जब नीचे रहती हैं तो सब्जियाँ सड़ जाती हैं, बहुत ही नुकसान हो जाता है। इसके लिए ऐसे ही ऊपर लसा देते हैं, क्योंकि चाहे जितना बारिश हो तब सब्जियों का नुकसान कुछ भी नहीं होता है, बहुत अच्छे से सब्जियाँ जो है तैयार हो जाती हैं। तो दोस्तों आ, अरे यार, तो सीधा आया कद्दू से ही टकरा गया, ऊपर ही था। तो यहाँ पे ज़्यादातर लौकी, तरोई और कद्दू और ऐसे ही सब दो चार सब्जियाँ और हैं। मेरे हिसाब से लौकी और कद्दू कुछ ज़्यादा बोए हुए हैं। तो यहाँ पे जो है घास वास जो है सब साफ़ कर रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे जो सब फैला हुआ था लौकी, उसको इकट्ठा कर रहे हैं सब लोग। यहाँ पे देखिए। तो दोस्तों चलिए उस पार चलते हैं और उस पार हम लोगों ने अपना खुद का उड़द जो है बोया हुआ है। ये तो हम लोगों ने सब्जी वालों को दिया था, तो ये सब जो है बोए हुए हैं, लेकिन वहाँ पे जो है हम लोगों ने उड़द बोया है। तो बहुत दिन हो गए मैं नहीं देखा हूँ, तो चलिए देख आते हैं। तो आया हूँ तो सब्जियों के बहाने अपना खेत भी देख लेता हूँ। तो वहाँ से पूरा ये जो है हमारा उड़द बोया हुआ है और काफ़ी बारिश हुई। जिस दिन हम लोगों ने बोया था उसके कुछ ही बारह बारह घंटों बाद लगातार तीन दिन बारिश हुई थी, लेकिन फिर भी जो है हमारा उड़द जो है बहुत ही अच्छे से। लेकिन गाइस ऐसा होता है जब भी हम इस वाले खेत में उड़द बोते हैं तीन चार बार बो चुके हैं और तीन चार बार जब भी बोए हैं, जब भी उसके दूसरे दिन बारिश होता है, इतना है, लेकिन हर बार नहीं होता था उड़द, लेकिन इस बार जो है बारिश हुआ था, लेकिन उड़द जो है उग चुका है बहुत ही अच्छी तरीके से। उड़द के बाजू में जो है यहाँ पे भी सब्जी बोई हुई है। और भाई फूल देखिए, देखने में इतना मस्त लग रहा है, पूरा हरा और पीला पूरी हर जगह दिख रहा है। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते, तो जो जो वीडियो देख रहे हैं वो लाइक कर दें और जो जो चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों इतनी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ, वीडियो को लाइक कर दिया करो। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप खुश रहिए एंड खुदा हाफिज़ और बाय बाय।